नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए masalaedar bharwa baingan की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। भरवा बैंगन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ आधा किलो बैंगन को अच्छे तरीके से धो लिया है। इसके पीछे वाले भाग को इस तरीके से हम साफ़ कर लेंगे और इसकी डंठल को भी पीछे से हम थोड़ा सा कट कर लेंगे। अब हम दोनों तरफ से दो कट लगाएंगे बैंगन में इस तरीके से। ये देखिए, इसी तरीके से सभी बैंगन को हम कट लगा लेंगे। अब इसके अंदर भरने के लिए हमने यहाँ पे भुनी हुई मूंगफली ली है एक चौथाई कप। एक चौथाई कप ही हमने यहाँ भुना हुआ तिल लिया है। इसके बाद छः से सात लहसुन की कलियाँ ली है और दो चार लौंग लिए हैं। इन सभी को हमें अच्छी तरीके से थोड़ा दरदरा पेस्ट तैयार कर लेना है इस तरीके से। ये सूखा पेस्ट तैयार करना है, इसमें पानी नहीं डालना है। अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले, लाल मिर्च, धनिया का पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा यहाँ गरम मसाला डालेंगे एक चौथाई चम्मच के लगभग, और इस तरीके से पेस्ट तैयार करेंगे। थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से इस तरीके से दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। इसे हमें अब बैंगन में फिल करना है। तो बैंगन को इस तरीके से हमने कट किया था। अब चम्मच की हेल्प से या हाथ से किसी भी तरीके से इसे नीचे तक के हमें अच्छे तरीके से दोनों तरफ के भाग में फिल करना है। अच्छे तरीके से फिल करने के बाद ये बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ ना रहे, इस तरीके से अच्छे से हमें इसे प्रेस कर देना है और ये बिल्कुल ऊपर के मसालों को क्लीन करना है। तो हमारा एक बैंगन जो है इस तरीके से बिल्कुल तैयार हो गया है। सभी बैंगन को हम इसी तरीके से फिल कर लेंगे। तो ये बैंगन तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम सब्ज़ी बनाते हैं। एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच हमने यहाँ तेल लिए हैं और एक एक करके हम यहाँ बैंगन को इस तरीके से रखेंगे। ऊपर से हल्का सा नमक डालेंगे और इसे ढककर इसी तरीके से हमें इसे कुक करना है जब तक बैंगन अच्छी तरीके से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और पूरी तरीके से नहीं पक जाते हैं। तो इसी तरीके से हमें बार-बार ढककर इसे पकाते रहना है। तो पाँच से दस मिनट में तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से बिल्कुल ब्राउन हो गए हैं और अंदर से भी पूरे पककर तैयार हो गए हैं। तो बैंगन को हम अलग निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम एक टेबलस्पून ऑयल और डालेंगे और तेल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच हींग और एक बड़ी लाल मिर्च। इसके साथ ही दो प्याज कटे हुए डाल रहे हैं। इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक प्याज जो है गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं। अब मैं यहाँ पर तीन से चार काली मिर्च डाल रही हूँ इसमें और अच्छी तरीके से प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो यहाँ पर हम आधा चम्मच डाल रहे हैं अदरक, जिसे मैंने क्रश किया हुआ है। अदरक को हम बिल्कुल हल्का सा भूनेंगे हम एक मिनट लगभग, क्योंकि अदरक को अगर ज़्यादा भूनेंगे तो वो अपनी कड़वाहट छोड़ देगा। इसके बाद हम मसालों को इसमें डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा मसाला जो है वो भुनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो साथ ही हम इसमें थोड़े और मसाले मिलाते हैं। तो एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा अमचूर लगभग एक चौथाई चम्मच डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले सभी अच्छे से एक सार हो जाएं। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें तेल ऊपर आने तक हमें मसालों को हल्का सा पका लेंगे। मसालों के साथ हम यहाँ पर एक बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ और साथ ही दो हरी मिर्च स्प्लिट के हुए डाल रहे हैं। इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें मसाले को अच्छे से पकाना है ताकि जो इसकी कच्ची स्मेल है सारी चली जाए। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक मिलाएंगे और मसालों को ढककर पकाना है जब तक ये अच्छी तरीके से पक ना जाए और कढ़ाई में तेल ना ऊपर आ जाए, तब तक हमें इसे पकाना है। तो अब हम मसालों को ढक दे रहे हैं और इसी तरीके से हम बीच बीच में चलाते हुए मसालों को अच्छी तरीके से पका देंगे। तो आप ये देखिए तेल पूरा ऊपर आ चुका है, यानी मसाले हमारे अच्छी तरीके से पककर तैयार हो गए हैं। टमाटर भी पहले से सॉफ्ट हो गए हैं। तो बिल्कुल सही समय है जब हम फ्राई किए हुए बैगन जो हैं वो इसमें डालते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे बैगन एक एक करके डालेंगे और बहुत हल्के हाथों से चलाते हुए उसे मिक्स करेंगे। अब चाहे तो आप इसकी ग्रेवी गाढ़ी या पतली रख सकते हैं। तो इसी तरीके से ढककर हम इसे पकाते रहेंगे जब तक अच्छी तरीके से बैगन और सभी मसाले पक नहीं जाते हैं। मैं यहाँ पर आधा ग्लास के लगभग पानी डाल रही हूँ इसमें और अच्छी तरीके से इसे ढककर एक बॉईल आने तक के अच्छे से पका लेंगे। तो हमारी ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो गई है और अच्छी तरीके से बैगन भी पक गया है। सब्जी में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप भी मेरे तरीके से भरवा बैंगन ज़रूर बनाकर देखिए और मुझे कमेंट में बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी। जल्दी मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।